हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel VeerBuildhouse में एक और नए video लेक्चर साथ। आज मैं बताने वाला हूं आपको tiles यानी कि flooring. Flooring के बारे में बहुत सारी आज आपको मैं ऐसी जानकारी दूंगा जिससे आप अगर flooring कर रहे हैं तो वहां पर आप कौन-कौन सी सावधानी रख सकते हैं, काम को किस तरह से आप बेहतर कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं, वो सारी बातें हम आज के video में कवर करेंगे। Video को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब कर लें, video को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। सीधा हम समय ना गवाते हुए देख लेते हैं आज का हमारा टॉपिक। टॉपिक है हमारा आज का checklist for floor tiling. Floor tiling work यानी कि जब हम tiles लगाते हैं। यहाँ पर मैं बात करूंगा सेरेमिक एंड vitrified tiles के बारे में। आप एक चीज़ यहाँ पर समझ लीजिए, सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है कि अगर मान लीजिए आपका घर बन रहा है तो उसमें अगर हम सिविल इंजीनियरिंग में कहें तो जो बेस पर होती है हम उसे भी स्लैब कहते हैं, जो टॉप पर होती है हम उसे भी स्लैब कहते हैं, अगर मैं डिज़ाइन के पर्पज़ से बात करूं तो। लेकिन अगर हम इसी को आर्किटेक्चरल लैंग्वेज में कहें तो जो बेस पर होती है यानी कि जब जहाँ पर हम अपना बैठना उठना करते हैं और जो बिल्कुल फ्लोर होता है वो स्लैब को हम स्लैब कहते हैं, ठीक है, और जो टॉप पर होती है उसे हम रूफ कहते हैं। ये आर्किटेक्चरल लैंग्वेज में जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए समझ लेना बहुत ज़्यादा जरूरी है। चलिए सबसे पहला पॉइंट देखते हैं हम, remove all the loose hard mortar from the slab, clean the slab. अब ये क्या चीज़ है ये भी समझ लीजिए। जो मान लीजिए आपकी बहुत सारी ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको समझना ज़्यादा ज़रूरी है, इस कारण video में आप बने रहें, आपके बहुत ही काम की चीज़ है। देखिए जो आपने फ्लोर जो है वो तो बन चुका है, स्लैब बन चुकी है, हमें उसके ऊपर अब tiles लगाना है। तब क्या करना होता है, जब tiles लगाना है तो यहाँ पर एक दिक्कत आती है कि कुछ आपका जो प्लास्टर के समय में हुआ है या फिर आपने स्लैब के प्लास्टर किए हैं तो वहाँ से कुछ मटेरियल जो आपका नीचे गिरता है तो वो क्या होता है वहाँ पर सेट हो जाता है, बिल्कुल फिक्स हो जाता है। तो उस कंडीशन में उसे निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तब आप जैसे कि यहाँ पर साफ है लूज एंड हार्ड, जो मोर्टार है जो वहाँ फिक्स हो चुका है उसे निकाल दें, नहीं तो वो आपका जो सिस्टम है वो बिगाड़ देगा, अलाइनमेंट खराब कर देगा, ठीक है। सेकंड पॉइंट देखते हैं हम, check that the plaster is cut nine inch above the slab level to have skirting. Skirting के बारे में मैं ऑलरेडी आपको पहले भी बता चुका हूं, लेकिन मैं फिर से आपको बता देता हूं। यहां पर आप समझिए, ये आपका घर है, यहां पर आपका स्लैब है, फ्लोर, ठीक है, ये आपका फ्लोर है। अब यहां पर आपका ये प्लास्टर होगा और ये हमारी छत है, अब यहाँ से कुछ दूरी तक जो दीवार के ऊपर रहता है तो वहाँ पर हम कुछ कटिंग करके tiles लगाते हैं, वो होती है हमारी स्कर्टिंग। ये चीज़ थोड़ा सा समझ लेना ज़्यादा जरूरी होता है, ठीक है। तो उसको हम चेक कर लें और कट जो है 9 इंच तक हम कर लें। हालांकि इसको आप 7 इंच से 10 इंच तक कर सकते हैं, लेकिन इसमें 9 इंच बताया गया है, ठीक है। बात करते हैं हम थर्ड पॉइंट की, make sure that the service line. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर गलतियां बहुत ज़्यादा लोग कर देते हैं। सर्विस लाइन यानी कि जो भी लाइंस वगैरह गई हुई है आपकी, सैनिटरी की हो सकती है, इलेक्ट्रिक की हो सकती है, वो बातें देखिए, जैसे कि लाइक इलेक्ट्रिक फर्स्ट, सेकंड आपका लेड बिफोर मचान, यानी कि यहाँ पर इलेक्ट्रिक, प्लम्बिंग, सीवर, जो भी लाइन गई है तो वो आप चेक कर लें पहले ही कि सही है या नहीं। देखिए यहाँ पर एक चीज मैं बता देता हूं, बिफोर मचान, ये मचान, मचान क्या है, एक ये पॉइंट आ जाता है हमारे पास कि मचान क्या है। ये एक, अ, अगर हम बात करें तो वर्किंग की साइट की लैंग्वेज है। मचान यानी कि mortar bedding, mortar bedding, bedding यानी कि बेडिंग यानी कि बेड बनाना और मोर्टार का बेड बनाना, आगे वही लैंग्वेज हम यूज करेंगे जिसे हम मचान भी कहते हैं। तो वो उसे आप जब कर रहे हैं मचान, यानी कि हम जब फ्लोर करते हैं तो फ्लोर के समय में हम बहुत अच्छे से उसको बिल्कुल आप कॉम्पैक्ट करते हैं या कुटाई करते हैं एक सिंपल सी लैंग्वेज में। तो जब आप कॉम्पैक्ट करते हैं या कुटाई करते हैं तो उसके पहले आपको चेक कर लेना है कि हम tiles लगा देंगे तो फिर कैसे होगा वर्क, तो इसके कारण पहले ही आपको ये चीज़ क्लियर कर लेना है। फोर्थ नंबर पर है हमारा the ideal thickness of mortar bedding. Mortar bedding यानी कि ये है हमारा मचान, मचान। तो mortar bedding should be about one feet one inch to two inch, ये यहाँ पर 1 से 2 इंच का आपको रखना है, ठीक है। अब हम इसके बाद बात करते हैं फिफ्थ नंबर पर the mortar bedding. Mortar bedding यानी कि मचान। बिल्कुल आप जब भी अगर टेक्निकल टर्म्स की बात हो तो मोर्टार बेडिंग आप कहें, इंटरव्यू वगैरह में मोर्टार बेडिंग ही कहेंगे इसको। अगर कोई भी आपसे या फिर आप साइट जॉब के लिए जाते हैं तो आपसे साइट वर्क में कोई भी अगर इंटरव्यू लेता है तो वो पूछता है तो आप मोर्टार बेडिंग कहेंगे। अगर आप वर्क करवा रहे हैं तब आप उसे मचान कहेंगे। शुड बी कॉम्पैक्टेड प्रॉपरली, मतलब मचान, मचान शुड बी कॉम्पैक्टेड यानी कि कुटाई। यहां पर आपको समझना है तो मैं लिख देता हूं कुटाई।
जिससे आपको समझने में आसानी होगी। कॉम्पैक्ट प्रॉपरली यानी कि बहुत अच्छे तरीके से आपको कॉम्पैक्ट करना है। अवॉइड वॉइड्स क्यों करना है कि आपके नीचे जो है कुछ गैस होती है, अवॉइड वॉइड्स रहते हैं, उनको अगर और आसान भाषा में कहें तो कुछ गैस होती है, कुछ आपकी ऐसी चीज़ें रहती है जो बाद में आपने देखे होंगे बुलबुले के जैसे निकलती है पानी जब अगर आप डालते हैं तो वो जो सारे वॉइड्स होते हैं, तो वो जो वॉइड्स हैं वो जब आप कॉम्पैक्ट करेंगे, कुटाई करेंगे बहुत अच्छे तरीके से मचान की, तो वो निकल जाएंगे, तो ये संभावनाएं आपकी वहीं से हो जाएगी खत्म। ठीक है, हम अब बात करते हैं सिक्स पॉइंट पर, set out and check the right angle by placing tile. Right angle आपको चेक करना है, ठीक है। At the corner of room, जब भी आप मतलब एक कॉर्नर से हम स्टार्ट करते हैं कभी भी वर्क करना, जैसे कि हमने स्टार्ट किए, एक हमारा मान लीजिए बेडरूम है, ठीक है, बेडरूम में जब आप स्कर्टिंग पर लगा दिया आपने, जैसे कि मैंने बताया आपको यहाँ पर स्कर्टिंग क्या होता है, वहां से आप एक लेवल लेकर आएंगे, लाइंस लेकर आएंगे, तो ऐसा नहीं है कि आपका डिज़ाइन जो है या लाइंस जो हैं आपकी किधर भी जा रही हैं, कहीं भी जा रही हैं, तो ये बिल्कुल नहीं करना है। आपको लाइन बाय लाइन लेना है, जिससे ऐसा तो है नहीं कि सुविधा ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, सुंदरता भी इंपॉर्टेंट है, यानी कि सुविधा के साथ साथ सुंदरता भी आना चाहिए आपके घर में। तो ये चीज़ जो है आपको एंगल प्लेसिंग tile, यानी कि सही एंगल पर आपको सही tiles प्लेस करना है, ये चीज़ है कॉर्नर से स्टार्ट करते हुए हमें बहुत अच्छे तरीके से करना होता है, ठीक है। सेवंथ पर है make sure that the cement slurry is laid uniformly to avoid voids. Voids यानी कि फिर से वही बात है, गैस, हवा, जो भी आप अपनी भाषा में कहें वॉइड्स को, ठीक है, तो अवॉइड यानी कि नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये भी चेक करना है आपको कि सीमेंट की जब आप स्लरी यूज़ करते हैं, क्योंकि हम क्या करते हैं जब tiles लगाते हैं तो सीमेंट की स्लरी हम उस पर इस तरीके से कुछ डालते हैं। जब हम सीमेंट की स्लरी डालते हैं तो उसमें भी कुछ आपने देखे होंगे बुलबुले जैसे होते हैं, तो ये चीज़ बिल्कुल चेक कर लें कि वो है या नहीं, या फिर आप अच्छे से जब मान लीजिए tiles लग चुकी तो आपने देखे होंगे कुछ इस तरीके से उसको अच्छे से सेट करते हैं वाटर लेवल के साथ, तो वो चीज़ भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एट्थ नंबर पर है हमारा extend the line of tile joints. मतलब हम क्या करते हैं, यहां तक मैं इसको स्टॉप कर देता हूं। देखिए क्या होता है, जब मान लीजिए आप tiles लगा रहे हैं तो आपको एक्सटेंड करते हुए चलना है, यानी कि सभी रूम में लगाना है एक के बाद एक, one room to other room as per drawing. तो ड्राइंग में देख ले कहाँ पर कौन सा कलर है, आपके जो इंटीरियर डिजाइनर ने जो दिया है वो कलर ठीक है या नहीं, तो वो कलर के हिसाब से आप जो जॉइंट्स है वो परफेक्ट तरीके से दें और फिर बढ़ें एक रूम से दूसरे रूम, कि ऐसा ना लगे कि यहाँ पर कुछ और लगा हुआ है और आपका उधर कुछ और लगा होगा। उससे होगा क्या, उससे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये आएगी कि बहुत ही बेकार दिखेगा बाद में।
तो tile के जो ज्वाइंट्स हैं आपको एक रूम से दूसरे रूम के वो बहुत अच्छे तरीके से समझ लेना है। नाइन्थ नंबर पर है do not step over the flooring for at least one at least one twenty four hour after laying, यानी कि आपने tiles लगा चुके हैं, ठीक है, आपका tiles लग चुका है। अब होगा क्या, उसके बाद आपको यहाँ पर जो 24 घंटे बताया गया है, 24 घंटे तक वहाँ पर बिल्कुल एक्टिविटी नहीं करना है, आपको बिल्कुल नहीं जाना है एक दिन तक, आप समझ लीजिए। नहीं तो अगर आप वहाँ पर चल गए या पैर रख दिए, स्टेप आप मतलब कुछ भी चीज़ें लेकर, तो दिक्कत क्या होगी कि आपकी tile जो है सेट नहीं हो पाएगी या टूट भी सकती है, फर्स्ट कंडीशन। और एक tiles अगर टूट जाती है कभी भी तो वो एक जो वर्क कर रहा है या जो अपना घर बना रहा है, ये एक इंजीनियर अच्छे से समझ सकता है कि कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ जाती है। एक tiles लगाने में बहुत सारी tiles निकालना पड़ता है, फिर उसको सेट करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा दिक्कत का काम हो जाता है। तो ये tiles ना टूटे, उसको सही परफेक्ट तरीके से सेट होने का टाइम मिले, इसके कारण आपको वहां पर बिल्कुल भी मूवमेंट नहीं करना है। बात करें टेंथ नंबर पर, clean the tiling surface properly. यहां पर मैं ब्रेक कर देता हूं, जो tiles है उसका सरफेस आपको क्लीन कर लेना है बहुत अच्छे तरीके से। क्यों कर लेना है आगे बात करते हैं। And do the curing after seven to ten days, clean कर लेना है बिल्कुल, और उसके बाद आपको फिर curing स्टार्ट करना है, 7 से 10 दिन तराई करना है। अब देखिए, अगर मान लीजिए आप tiles का सरफेस प्रॉपरली तरीके से साफ नहीं करते, यहाँ पर 99% लोग गलती करते हैं। मैंने एक चीज़ नोटिस किया हूँ कि डायरेक्ट तराई करना स्टार्ट कर देते हैं। होता क्या है, तराई करने में दिक्कत कुछ नहीं होती, मजबूत होगा, लेकिन जब आपके कुछ वहाँ पर आपका मटेरियल रह जाता है, कुछ मोर्टार रह जाता है, कुछ सीमेंट के छींटे रह जाते हैं, छींटे ही कहूँगा मैं जो स्लरी के होते हैं उनको, तो अगर कुछ वहाँ पर इस टाइप से मोर्टार या फिर वेस्टेज मटेरियल्स हो जाता है तो वो भी पानी पड़ने पर हार्ड हो जाता है, वो भी मजबूत हो जाता है। तो इस कंडीशन में दिक्कत यहाँ पर बनती है, जब मजबूत वो भी हो गया तो आपको बाद में निकालने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती। तो आप उसको जब आप 24 आवर्स के बाद जा रहे हैं तो उसको साफ कर लें पहले अच्छे तरीके से पूरा, कि आपको कहीं भी ऐसा ना लगे कि यहाँ पर कुछ अगर मान लीजिए मोटार या मटेरियल पड़ा हुआ है तो वो बाद में वहाँ सेट हो जाए। उसके बाद आप curing स्टार्ट करें और curing 7 से 10 दिन आपको करना है। लास्ट पॉइंट पर मैं बात करना चाहूँगा, आफ्टर curing पीरियड, यानी कि curing आपने कर चुके हैं, कंप्लीट हो चुका है, फिल द जॉइंट्स, जो tiles है tiles के बीच में हमारे जॉइंट्स हैं उनको फिल करें with grout and clean the properly. Grouting करें, क्लीन करें, जॉइंट्स भरें, ग्राउटिंग करें और उसके बाद जो उनके बीच में जो जॉइंट्स होते हैं वो प्रॉपर तरीके से फिल कर दें, जिससे होगा क्या कि आपका जो वर्क है वो सुंदर लगेगा, परफेक्ट हो जाएगा और आपको दिक्कत नहीं आएगी। फ्रेंड्स, I hope आपको ये जो कुछ checklist की बातें हैं समझ में आई हो और आप इनको फॉलो करोगे। अगर आप इन सभी चीज़ों को फॉलो करोगे तो आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आप इनमें से कौन-कौन सी चीज़ जो हैं उनको फॉलो करते हैं या कुछ और हमें जोड़ना चाहिए। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक करें, नहीं आता तो डिसलाइक करें, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।